आधनिय सभावती जी हर दो वर्ष के बाद इस सदन में इस प्रकार का प्रसंग आता है लेकिन ये सदन निरंतरता का प्रतीक है लोग सभाव पांच साल के बाद नए रंग रूप के साथ सज़ जाती है ये सदन हर दो वर्ष के बाद एक नई प्राणशक्ति प्राप्त करता है एक नई उर्जा प्राप्त करता है एक नए उमंग और उत्षा का वातावन भर देती है और इसलिए हर दो साल में जो होने वाली बिदाई है वो बिदाई एक प्रकारते बिदाई नहीं होती है वो ऐसी स्मृतियों को यहां छोड़ करके जाते हैं जो स्मृतियां आने वाली जो नई बैश होती है उनके लिए यह अनमोल विरासत होती है जिस विरासत को वो यहां अपने कारकाल के दर्म्यां और अधिक मुल्यवान बनाने का प्रयास करते है जो आदन ये सांसद गण अपने कुछ लोग जा रहे हैं होता रहता है कुछ लोग आने लेके लिए जा रहे हो और कुछ लोग जाने के लिए जा रहे हो मैं विशेश रूप से मानिय डॉक्टर मनमौन सिंग जी का स्मरण करना चाहूँगा छेएक बार इस सदन में वो अपने मुल्यवान विचारों से और नेता के रुप में भी और प्रतिपक्ष में भी नेता के रुप में उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है वैचारिक बद्भेद कभी बहस में छिटा कसी वो तो बहुत अलपकालिन होता है लेकिन इतने लंबे अर्षे तक जिस प्रकार से उन्होंने कि सदन का मारदर्शन किया है वो हमेशा हमेशा जब भी हमारे लोकतंत्र की चर्चा होगी तो कुछ मानिय सतस्यों की जो चर्चा होगी उसमें मानिय डॉक्टर मनमोन सिंग की योगदान की चर्चा प्रूर कि और मैं कि सभी सांसदों से कि चाहिए सदन में हो या उस सदन में हो कि जो आज है वो चाहिए बविश में आने वाले है कि वह उन्हें से जरूर कहूंगा कि यह जो मानिय सांसद होते हैं किसी भी दल के क्यों नहों लेकिन जिस प्रकार तो उन्होंने अपने जीवन को कंड़क किया होता है जिस प्रकार की प्रतिभा के दर्शन उन्होंने अपने कारकाल में कराए होते हैं उसका हमने एक गाइडिंग लाइट के रूप में सिखने के लिए प्रयास करना चलिए मुझे आद है उस सदन के अंदर लास कुछ दिनों में एक भोटिंग का आउसर था विशय तो मैं छूट गया है मेरा लेकिन पता था कि विजय ट्रेजरी मैंट की होने वाली है अंतर भी बहुत था लेकिन डॉक्टर मनमोन सिंग जी विल चेयर में आए वोट किया एक सांसद अपने दाईत्वा के लिए केतना सजग है उसका वो पुदार वो प्रेरग उदारुधा इतना इनहें मैं देख रहाता कभी कमिटी के चुना वुए कमिटी मेंबर्स के वो वील चेयर में भोट देने आए उसका Ge 1 इह कि सवाल ये नहीं है कि वो किसको ताकत देने के लिए आए थे मैं मानता हूँ वो लोग तंत्रों को ताकर देने आये थे और इसलिए आज विशेश रुप से मैं उनके दिरगायू के लिए हम सब की तर्प से प्रांथना करता हूँ वे निरंतर हमारा मारदर्शन करते रहें हमें प्रेणा देते रहे अधेरिस हभापती जी जो हमारे साथी नए दाइत्पकी और आगे बढ़ रहे है इस सीमित विस्तार से एक बड़े विस्तार की दर्प जा रहे है राज सबहा से निकल करके जन सबहा में जा रहे है तो मैं मानता हूँ उनका साथ यहां का अनुभव इतने बड़े मंच पर जा रहे है तब देश के लिए एक बहुत बड़ी पूंजी बन करके निकलेगा किसी उनिवर्सिटी में भी तिन चार साल के बाद एक नया व्यक्ति तो भार निकलता है ये तो छोश-चे साल की विबितताओं से भरी हुई है अनुभव से घड़ी हुई एक ऐसी उनिवर्सिटी है जहां चे साल रहने के बाद कोई भी व्यक्ति ऐसा निकलता है ऐसा तेजस भी बन करके जाता है वो जहां भी रहता है जिस भूमी का से रहता है वो अवश्य हमा यह सांसत जा रहे हैं एक प्रकार से वो वैसे गुरूप है जिनको दोनों सदन में रहने का पुराने वाले सांसत के भवन में भी और नए वाले सांसत के भवन में भी उनको रहने का आउसर मिला यह साथी जा रहे हैं वो आज हादी के 75 बार हमरत काल का उसके नेतरव का साक्षिव न करके जा रहे हैं और यह साथी जो जा रहे हैं हमारे सम्मिधान के 75 साल उसके भी शोभा बढ़ाते हुए आज हम सो कोई किसाढ जा रहे तो अनेख स्मूतिया ले कर के जा रहे हैं हम वो दिन बोल नहीं सकते कि कोवीड के कठीन कालखन भाए है हम सब ने परिस्टितियों को समझा परिस्टितियों के अनुकूल अपने आपको गडा यहां बैठने के लिए कहा तो यहां बैठो वहां बैठने के लिए कहा तो वहां बैठो उस कमरे में बैठने के लिए कहा किसी भी दल के किसी भी साउसद ने ऐसे विशों को ले करके देश के काम को रुकने नहीं दिया और कोरोना के वो कालखन जीवन और मौत का खेलता गर से बाहर निकले पता नहीं क्या होगा उसके बाद भी मान्य सांसदों ने सद में आकर के देश की जिम्मेवारियों को निभाया देश को आगे बढ़ाया और इसलिए मैं समझता हूँ को कालखन को उस कालखन ने हमें बहुत कुछ सिखाया है संकटों के बीच भी भारत के संसद में बैठे वी व्यक्ति कितने बड़े दाइत्व को देभाने के लिए कितना बड़ा रिस्क भी लेते हैं और कितनी कठिनाईयों के बीच में काम भी करते हैं इसका अनुभव भी हमें हुआ सदन में खटे मिठे अनुभव भी रहे हमारा कुछ दुखत घटनाए भी रही कोविड के कारण हमारे कुछ साथ ही हमें छोड़के चले गए आज भू हमारे बीच नहीं है वो भी सदन के इसी कालखन के कुछ पतिभाय थी जो हमारे बीच से चली गई वो एक दुखत घटनाओं को हमने स्विकार करते हुए भी हम आगे बढ़ते रहे और भी ऐसी कुछ घटना हुई कभी कभी फैशन परेड का भी हमने द्रश्य देखा काले कपड़ों में सदन को फैशन सो का भी लाब मिला तो ऐसी विबितताओं के अनुफों के बीच हमारा खार काल बचा और मैं तो अब खरगेजी आ गए हैं तो मेरा एक धर्म तो निभाना ही पड़ता है मुझे कभी-कभी कुछ काम इतने अच्छे होते हैं जो बहुत लंबे समय तक उप्योगी होते हैं हमारी यहाँ कोई बच्चा कुछ अच्छी चीज कर लेता है कोई बच्चा च्छे कपड़ों पढ़े पहन करके पाउसर के लिए त्यार होता है तो परिवार में एकात स्वजन आ जाता है किसी की नजर लग जाए भी तो काला टीका कर दो तो ऐसे काला टीका कर देते हैं आज देश पिछले दस साल में सम्रुद्धी के नए ने शिखर सर कर रहा है एक भव्य दीप्य वाताबन बना है उसको नजर लग जाए इसलिए काला टीका करने का प्रयास हुआ है मैं उसके लिए भी खरगेजी का बहुत धन्यवाद करता हूँ ताकि इस हमारी प्रगती की आत्रा को कोई नजर न लग जाए इसलिए आपने आज जो काला टीका किया है मैं तो सोच रहाता सब काले कपरों में आएंगे लेकिन चाहिए काला जोदू खिस्ते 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 ब्लेक पेपर थक चला गया है लेकिन फिर में मैं उसका भी स्वागत करता हूँ क्योंकि जब भी अच्छी बात होती है काला टीका नजर न लग जाए इसलिए बहुत जरीवी होता है और उस पवित्र काम को और आज जिस उमर के हैं उस व्यक्ति जब ये काम करता है तो जरा अच्छा रहता है तो मैं इसके लिए भी आपका अभार व्यक्ति करता हूँ आधनिया सभापती जी ये विशे कोई लंबा बोलने का तो है नहीं लेकिन हमारे यहां सास्त्रों में एक बहुत बढ़िया बाद कही के ये शायद हमारे सब साथी जा रहे हैं तो जो कमी भी हमें मैसुस होगी उनकी क्योंकि उनके विशारों का लाप जो आ जाएंगे वापिस वो तो और तेज तरार होकर के आएंगे जिसको हमला करना है वो भी मैसेदार हमले करेंगे और जिसको रक्षा कबच करना है वो भी बढ़िया बनाएंगे वो अपना कान चलता रहेगा हमारे यहां सास्त्रों में कहा गया है गुणा गुणग्येशु गुणा भवन्ती गुणा गुणगेशु गुणा भवन्ती ते निर्गणम प्राप्य भवन्ती दोशा हा ते निर्गणम प्राप्य भवन्ती दोशा हा आश्वाध्य तोया प्रभवन्ती नद्य सबुद्र मासाद्य भवन्तय पेया उसका बटलब है गुण गुणी लोगों के बीच रहेकर गुण होते हैं जो गुणी लोगों के बीच रहने का मोका मिला तो उनके साथ रहने के हमारे भी गुणों में बड़ोत्री होती है निर्गुण को प्राप्त करके वो दोश युक्त हो जाते है अगर गुणियों के भीच में बढ़ते हैं तो गुण तो बढ़ जाते हैं लेकर गुण ही नहीं है तो दोस बढ़ जाते हैं और आगे कहा है नदियों का जल तभी तक पीने योग्य होता है जब बहता रहता है सदन में भी हर दो साल के बाद नया प्रवाहा आता है और जब तक बहता रहता है लेकिन नदी कितनी ही मिठी क्यों न हो पानी कितना ही स्वादिष्ट क्यों न हो लेकिन जैसे ही समुत्र से मिल जाती है वो किसी काम की रहती नहीं है उसमें दोश आ जाते हैं दोश युक्त हो जाते हैं और इसलिए समुद्र को प्राप्त करने के बाद पीने योग के नहीं रहता, मैं समता हूँ ये संदेश हर एक के जीवन में प्रेरक रहेगा, इसी भावना के साथ, जो साथी समाज जीवन के एक बहुत बड़े फलक पर जा रहे हैं, इस जीवन्त युनिवर्सिटी से प्राप्त करके जा रहे हैं, उनका मारद रशन, उनका कर्तुर्त्व, राष्ट के काम आएगा, नई पीडी को प्रेणा देता रहेगा, मैं सभी साथियों को रदय से अनेक अनेक शुब कामनाय देता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद। Honourable Leader of the Opposition,